हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं gujarat ambuja exports की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो स्टॉक में आप देख रहे हो कि कुछ दिनों से तेजी देखने को मिल रही है और चार से पाँच सेशन हुए हैं तब से स्टॉक में एक बुलिश मोमेंटम है धीरे धीरे। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक ने जो करेक्शन दिखाना था वो हो चुका है। इस लेवल से अगर आप देखें स्टॉक का जब करेक्शन आया तो ऑलमोस्ट स्टॉक का 26% के अराउंड करेक्शन भी हो गया है। इसके बाद स्टॉक ने फिर यहीं से ऊपर की दिशा पकड़ी, सपोर्ट बनाया यहाँ पे 153 के अराउंड, साइकोलॉजिकल लेवल 150 होता है जो कि उसके नियर बाय, और यहीं से फिर ऊपर की दिशा पकड़ ली है। आज जो देखें तो स्टॉक में एक हैवी सेलिंग भी देखने को मिली ऊपर की दिशा में, क्योंकि यहाँ ट्रेंड लाइन के अंदर स्टॉक ने एंट्री ली, या फिर आप ये कह लें कि यहाँ पे चैनल के अंदर री एंट्री हो रही है, क्योंकि स्टॉक में जो फॉर्मेशन थी वो ऊपर की दिशा में कुछ इसी साइड इसी टाइप से चल रही थी। बट यहाँ पे जब करेक्शन आया तो स्टॉक ने ये लेवल ब्रेक किया ट्रेंड लाइन का, और यहाँ पे ब्रेकडाउन के बाद फिर काफ़ी नीचे चला गया। अब यहाँ से फिर से वी शेप की रिकवरी शुरू हो रही है कुछ ऐसी सी, तो आपका वी कुछ ऐसा सा बनते हुए नजर आएगा ये वाला। और आप देखें तो मेजोरिटी ऑफ द स्टॉक्स में यही रिकवरी देखने को मिल रही है, क्योंकि सारे ही स्टॉक्स के चार्ट एक साथ ही करेक्शन देखने को मिला है। उसी हिसाब से यहाँ पे भी आप देखें तो आज जो अपन को हर्डल देखने को मिला वो ऊपर की दिशा में 187 पर रहा, क्लोजिंग 180 के आसपास हो गई। बट जो अच्छी बात रही है कि ट्रेंड लाइन के अंदर क्लोजिंग हुई है। तो कल के दिन अगर स्टॉक बुलिश रहता है तो पहला टारगेट यहाँ से 187 ही रहेगा, क्योंकि वो आज का हाई था। Next target in the same line will be somewhere here at around 190। छोटा सा हर्डल फेस होगा। 190 के बाद फिर स्टॉक जब चलेगा तो 197 के आसपास यहाँ कहीं इन लेवल्स पे हर्डल फेस होगा, क्योंकि यहाँ पे 200 का साइकोलॉजिकल लेवल नियर बाय है, तो डेफिनेटली 197 पे हैवी सेलिंग देखने को मिलेगी। अगर ये 200 सस्टेन कर लेता है तो फिर आप देखें आपके जो आंकड़ा रहेगा वो 200 तक पे देखने को मिलेगा, 210 के आसपास, 207 पे यहाँ कहीं, क्योंकि यही स्टॉक के रिसेंट हाई थे मार्च के अराउंड, और इसी वजह से यहाँ पे स्टॉक में एक हैवी सेलिंग देखने को मिलेगी। तो ऊपर की दिशा में जो बड़े सेलर्स एक्टिव रहेंगे एक 200 के पास रहेंगे, फिर 210 के पास रहेंगे। ये अगर लेवल सस्टेन कर लेता है तो चैनल के अंदर जो अपने टारगेट रहेंगे वो 221 के आसपास यहाँ कहीं देखने को मिलेंगे। तो इस लेवल से अगर आप फिब क्या फिब लगाते हैं तो भी आपको एक अच्छी क्लैरिटी समझ आ जाएगी कि स्टॉक में मूव कैसे आने वाला है। ऊपर की दिशा में अपन मानते हैं कि ट्रेंड लाइन के इधर पे 222 के लेवल पे अपन टारगेट लेके चलते हैं। तो फिब के लेवल पे अभी देखें तो स्टॉक कहाँ पहुंचा आज, 187.5 के लेवल से एक रिजेक्शन फेस किया है स्टॉक ने। और हालांकि रिजेक्शन आप इस अगर देखें तो 0.5 एग्जैक्ट इस लेवल पे आ रहा है, इसी वजह से यहाँ रिजेक्शन देखने को मिला। 0.6 अभी तो सस्टेनेबल है, और अगर कल के दिन स्टॉक ये 0.5 का लेवल सस्टेन कर जाता है तो आपको देखें उम्मीद ज़्यादा रहेंगी कि स्टॉक फिर ऊपर की दिशा डेफिनेटली पकड़ेगा, क्योंकि जब भी पॉइंट फाइव का लेवल नीचे की दिशा में जा रहा हो या ऊपर की दिशा में जा रहा हो, ये जैसे ही ब्रेक होता है तो एक अच्छा मूव हमेशा आता है। वो नीचे जा रहा हो तो अगर पॉइंट फाइव का लेवल ब्रेक होगा तो एक सडन ड्रॉप देखने को मिलेगा, और ऊपर की तरफ दिशा में अगर ब्रेक होता है तो एक अच्छा मूव ऊपर की दिशा में आपको देखने को मिलेगा आने वाले दिनों में। तो कुछ ऐसे चलते हुए नजर आएगा स्टॉक। ये कुछ लेवल्स हैं अपने जो काम करते हुए नजर आएंगे, तो ये सारे हो गए एज अ रेजिस्टेंस। बात कर लेते हैं सपोर्ट की। तो stock by any means pull back बनाता है तो पहला सपोर्ट तो अपना यही रहेगा ट्रेंड लाइन के ऊपर 178। 178 के बाद अगर और भी नीचे थोड़ा बहुत जाता है तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा 175 साइकोलॉजिकल लेवल। इसके नीचे नहीं जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पे थोड़ा मोटा पुल बैक रहेगा, इसके बाद ऊपर की दिशा ही पकड़ेगा। स्टॉक बुलिश है क्योंकि डेली टीएफ पे इसी वजह से, और डेली टीएफ पे बुलिश होने का मतलब है कि stock at least for a week और मोर देन अ वीक कहीं ना कहीं बुलिश दिख, दिखता है। तो ये एक वीक तो अराउंड हो ही गया और अभी भी स्टॉक में काफ़ी टाइम हैगा ऊपर जाने में। आरएसआई भी अगर आप देखें तो ऊपर की दिशा ही निर्धारित कर रहा है फिलहाल के लिए, काफ़ी उसमें मूव आना बाकी है, तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर की ही दिशा पकड़ेगा। तो साथ ही साथ ये वाले हो गए अपने सपोर्ट। तो होपफुली अब आपको यहाँ क्लियर होगा गुजरात अंबुजा कैसे चलने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.